आप सभी को मेरा प्रणाम। Herbal remedies and nature's treasure में आपका स्वागत है। मित्रों, आज हम राजाजी नेशनल पार्क में एक्सप्लोरेशन के लिए आए हुए हैं और एक्सप्लोरेशन करते समय हमने पाया कि एक महान औषधीय ट्री, जिसको हम चमरोड कहते हैं, Ehretia_laevis, ये boraginaceae का मेंबर है। इस प्लांट के विभिन्न प्लांट पार्ट यूज़ किए जाते हैं और वाइड थेराप्यूटिक एप्लीकेशन इस प्लांट का है। ख़ास तौर से ये इस प्लांट का उपयोग हम नर्वस सिस्टम के रेमिडिएशन के लिए इस्तेमाल करते हैं। नर्वस सिस्टम में अल्जाइमर डिसीज़ होती है, जिसके अंदर धीरे धीरे फ्री रेडिकल्स के बढ़ने के कारण, न्यूरो डिजनरेशन के कारण मेमोरी लॉस होना स्टार्ट हो जाता है। उस मेमोरी लॉस से बचाने के लिए आप इस प्लांट की छाल का डिकॉक्शन बनाकर दिन में दो से तीन बार सेवन कीजिए। पाँच ग्राम छाल का काढ़ा बना लीजिए, एक गिलास पानी में करीब 200 सौ एम एल पानी हो जाता है और उसमें फिर आप शहद मिलाकर आप सेवन कीजिए। अल्जाइमर की डिसीज़ को काफ़ी हद तक कंट्रोल करने में सहायक होता है। फ्री रेडिकल स्क्वेंजिंग इसकी एक्टिविटी होती है, धीरे धीरे मेमोरी लॉस की समस्या दूर हो जाती है। मित्रों, अल्जाइमर के साथ साथ ये Schizophrenia भी एक न्यूरो डिजनरेटिव डिसीज़ है, जिसमें ब्रेन की जो मेमोरी लॉस है वो तो होता ही है, साथ साथ हार्मोन्स का डिसबैलेंस भी हो जाता है। तो ऐसी अवस्था के लिए भी इस प्लांट का इसी प्रकार से आपको सेवन करना चाहिए। Schizophrenia के लिए भी आपको इसी प्लांट का सेवन करना चाहिए। डिकॉक्शन बनाकर दिन में दो से तीन बार आप सेवन कीजिए, Schizophrenia की समस्या भी आसानी से दूर करता है। एक समस्या माइग्रेन की होती है, ये भी समस्या जो है दिमाग से जुड़ी हुई समस्या है। तो हार्मोन्स को रेगुलेट करके और हमारे नर्वस सिस्टम को स्ट्रेंथ करने का कार्य इस प्लांट का डिकॉक्शन करता है। आप इसका सेवन कीजिए। वंडरफुल नर्वस सिस्टम रेमिडिएटर ये प्लांट है, आप इसका उपयोग कीजिए। इस प्लांट के डिकॉक्शन का उपयोग आप अस्थमा के रेमिडिएशन के लिए भी कर सकते हैं। अस्थमा के रेमिडिएशन में क्या करता है, ये ब्रोंकोडायलेटर का कार्य भी करता है और कफ को एक्सपेल करने का कार्य भी करता है, कफ को निकालने का भी कार्य करता है। मित्रों, इस प्लांट के अंदर विभिन्न प्रकार के जो केमिकल कंपाउंड पाए जाते हैं उनके अंदर एंटीडोट पोटेंशियल भी होता है। तो एंटीडोट पोटेंशियल के लिए आप क्या कर सकते हैं, इसकी roots का डिकॉक्शन बनाकर घाव को धो सकते हैं और घाव को धोने के बाद आप इसकी छाल का डिकॉक्शन बनाकर रोगी को पिला सकते हैं। हर प्रकार के पॉइजन का ये एंटीडोट होता है, चाहे स्नेक बाइट, स्कॉर्पियन बाइट या फिर इंसेक्ट बाइट हो, उसका ये रेमिडिएशन करता है। हर्पीज़ का जो वायरस होता है उसके रेमिडिएशन के लिए herpes simplex H S V one, H S V two, उन दोनों के रेमिडिएशन के लिए आप इसके पत्र का पेस्ट लगा दीजिए और साथ ही साथ इसकी छाल का डिकॉक्शन भी आप पिलाइए। पत्र का पेस्ट लगाने के बाद आपको क्या करना है, लूकवार्म वाटर से आधे घंटे बाद वॉश कर देना है और पाँच ग्राम छाल का काढ़ा दिन में दो से तीन बार पीना है। धीरे धीरे पंद्रह दिन के अंदर काफ़ी कंडीशन कंट्रोल हो जाती है और रोगी को बहुत अच्छा लगता है। डायबिटीज़ के लिए भी ये प्लांट बहुत अच्छा कार्य करता है। मैं कहूँ कि इसके अंदर मल्टीपल जो केमिकल कंपाउंड पाए जाते हैं, जो कि हार्मोन डिसरेगुलेशन को सही करते हुए नर्वस सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करते हैं, लीवर रेमिडिएशन करते हैं वाया फ्री रेडिकल स्केवेंजिंग। तो ये नर्वस सिस्टम की रेमेडी है और इसके साथ साथ मित्रों डिसयूरिया की समस्या भी हो जाती है। पेशाब का ना आना या फिर रुक रुक के आना, डिसयूरिया की समस्या के निराकरण के लिए भी आप इसकी छाल का डिकॉक्शन पीजिए दिन में दो से तीन बार। तो ये किडनी रेमिडिएशन करता है, लीवर रेमिडिएशन करता है, ब्रेन टॉनिक का कार्य करता है, लंग्स का पुराना जो इन्फेक्शन हो, चाहे उसके अंदर कफ जमा हुआ हो, उसका भी रेमिडिएशन करता है। शरीर के vital organs, brain, lungs, liver और किडनीज, इन चारों का रेमिडिएशन करते हुए हमें फिट रखता है, हेल्दी बनाता है। आप देखिए कि ये प्लांट जंगलों में लगा हुआ है, लेकिन हम इसको औषधीय गुणों के रूप में ज़्यादा नहीं जानते हैं। तो आप इसको जानिए, पहचानिए और यूज़ कीजिए। वाइट कलर के इसके फूल आप देख रहे होंगे, इन्फ्लोरेसेंस आप इसका देख रहे हैं वाइट कलर के, और इसके जो बेरीज हैं वो पकने के बाद ऑरेंज कलर से रेडिश की तरफ हो जाती हैं और वाइट कलर के इसके फूल होते हैं और ये महान औषधि है। मध्य प्रदेश के जंगलों में तो काफ़ी पाया जाता है, लेकिन आज हम एक्सप्लोरेशन के लिए राजाजी नेशनल पार्क में आए थे, वहाँ भी हमने इसके ट्रीज़ देखे हैं। तो ये प्लांट यहाँ भी पाया जाता है। मित्रों, इसके जो पत्र होते हैं और जो इसकी छाल होती है उसका आप पेस्ट बनाकर विभिन्न प्रकार के स्किन डिसऑर्डर्स में भी यूज़ कर सकते हैं। स्किन इरिटेशन हो, चाहे स्किन रेडनेस की समस्या हो, चाहे प्रुराइटिस की समस्या हो, सोरियासिस की समस्या हो, या फिर स्किन के ऊपर फंगल इन्फेक्शन होने के कारण कई बाल भी झड़ जाते हैं, ये स्कैल्प के ऊपर भी ऐसा हो जाता है, हमारे फोरहेड पे भी ऐसा हो जाता है। तो उस समस्या के निराकरण के लिए आप इसके पत्र और इसकी छाल का पेस्ट बनाकर लगाइए। विभिन्न प्रकार के जो स्किन प्रॉब्लम्स हैं उनको दूर करते हुए हेल्दी स्किन डेवलप हो करता है। एक वंडरफुल यूज़ और, और भी है मित्रों, कई बार ऑपरेशन के बाद healing बड़ी स्लो हो जाती है, या फिर healing को आप बढ़ाने के लिए क्या कर सकते हैं, इसकी छाल का डिकॉक्शन पी सकते हैं। तो पोस्ट ऑपरेटिव कंडीशंस में healing को फास्ट करने के लिए आप इसकी छाल का डिकॉक्शन पीजिए। आप देखेंगे कि चमत्कारी तरीके से healing इतनी फास्ट हो जाती है कि हम उसका विश्वास भी नहीं कर पाते हैं कि कितनी फास्ट healing हो जाती है। ब्रेकड अगर कार्टिलेज है उसको हील करने का कार्य करता है, बोन अगर ब्रेक हो गई है उसको फास्ट healing का कार्य करता है, इन्फ्लामेशन हो गया है उसको ये दूर करता है। घाव को साथ साथ इसके काढ़े से वॉश भी कर देना चाहिए धीरे धीरे, और काढ़े का सेवन भी करना चाहिए। तो घाव को भरने के लिए भी इस प्लांट का उपयोग किया जाता है।
इंटरनली अगर घाव में इन्फ्लामेशन है उसको दूर करने के लिए और ब्रेक्ड कार्टिलेज और बोन्स को ज्वाइन करने के लिए और पोस्ट ऑपरेटिव कंडीशंस में अगर body के किसी भी पार्ट में सर्जरी के बाद रिकवरी फास्ट कराना चाहते हैं तो इसके काढ़े का सेवन कीजिए। वंडरफुल ये प्लांट है, विभिन्न वाइटल ऑर्गन्स पे शरीर के ये काम करता है। रेमिडिएशन का फ्री रेडिकल स्केवेंजिंग एक्टिविटीज़ इस प्लांट की हैं। कई बार ज़्यादा एंटीबायोटिक्स खाने से लीवर कंप्रोमाइज़ हो जाता है, फ्री रेडिकल्स बहुत अकुमुलेट हो जाते हैं, टॉक्सिन्स बहुत अकुमुलेट हो जाते हैं। उन सब के निराकरण करते हुए शरीर की इम्यूनिटी को एनहांस करने वाला ये प्लांट है। आप इसको जानिए और इसको कटिंग के माध्यम से आप प्रोपेगेट कर सकते हैं। इन्हीं बातों के साथ फिर मिलेंगे एक नए प्लांट के साथ। चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब अवश्य करें। आप सभी का धन्यवाद। प्रणाम, नमस्कार।